प्राद के समय ओस एक डिसाइडिंग फैक्टर हो सकती है तो फिर ओस का अफसूस ना हो देखने योगे बात होगी कि क्या स्पिनर्स इस स्पिन फ्रेंडली पिछ का पूरा फाइदा उठा पाएंगे आज सिक्का किस के पक्ष में गिरेगा किस का भाग है चुना है कप्तान ने एंड हैद्स इडिस दोनों टीम्स तैयार हैं हैद्स जाबने हैं इस मुकाबले का चलपड़ी हैं बैदान पर राउल आउल्सू अंडर्स्टैंज इंपॉर्टिंस इंपॉर्टिंस नहीं गेंदाज बुचेगी कुछ कथिन सवाल लेकिन इन सवालों का जवाब चाहिए सलामी जोड़ी ऐसा खेले कि सब इनको सलाम ठोके समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ सही ठीकाने पर गेर बल्ले बास खामोश बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौकर है नो फ्लाइंग फोन बुजिट कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेंट गई एक पार फिर हवा में छे रख वाओ याद ट्राइब है यह पढ़िया गेंट और मजबूर किया बल्ले बास को कि सिरफ रक्षाक मगंदास में लेए आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रान आसानी से यह फील्डर देगा नहीं अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर चेंज ऑफ पेस का प्लान है फास बोलर तो पुलाया गया है अटैक केंट को हलके से तकेला है फिल्डर की अच्छी है और बढ़िया थोगा अज सिंगल का महत हो है और वो पहचानते है बल्ले बास बल्ले बास जोखिम ठाएगा नहीं डॉट बॉट ऐसा लगा जैसे गेंद काया भी हो गई हो क्योंकि बल्ले से तो हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ स्लाम दाशकोव किया फील्डर में तब दील एस शॉट ने लूटी पहवाई इतना भी बड़ा मैदान क्यों ना हो इस शॉट में तो छे मिलेंगे चीदे को बीजे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास बड़िया जच्च्पेंट तेज रणिंग बड़िया रंग बटोर आप बल्ले बास उनें ये बात तो तो तह है कि आज गेंदबास पैविलियन मुस्कुराते हुए जाएंगे लेकिन मैच मे रहेगा रोमा आज को भी सामिलरी टीम में अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको फिर जो गो बैक तो बेसिक्स कप्तान ने मीडियों पेसर को गुलाया है अटाइक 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 अटाइ गेंदबास पैविल्डर नीचे बल्लेबास बहार हां और ना में टाइम बेस्ट नहीं किया पढ़िया रानिंग बिट्वीन दमिकेंस दो दो हाथ करने की मंच्छा से आए हैं मैदान पर दुक्के के साथ किया है आराम थोड़ा नासुक हातों से खेला ओन साइट की तिश इंडरस्टैनिक तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की कति है ओन सेट की दिशा में फ्लिक किया रन बटो रहा हां फील्डर का बढ़िया थो एक तंस तंस के ऊपर स्क्वैर लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड़ विकेट शेत्र में फील्डरों के इंदवास का च्छा ताल में तो और दर्शक दीरगा में बहुत सारा रोमाच्छ बाजुए खोल दी अमपायर ने वाइड का किया है इशार दिशा खराब तो दशा खराब दिशा ही इंद है वाइड के जरीए एक अतरिक्त रन है अन सैट की दिशा में फ्लिक किया रन बटो रही अब गोल्स लफिंगा प्राक्समान तो बिलकुर सहमती नहीं है अमपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े है तीसरे अमपायर की दफ़ यार इस रिवियू को बात के लिए समभाल के रखा जा सकता है अन्ते मोवर में बल्ले बास का मेहद उपूर सहमती नहीं को साधारन बल्ले बास अब इन्हें सिर्फ अपने प्रेसिक्स के साथ चुड़े रहना है अगर नीम मश्बूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है गेद को हिलके सित्र केला है में ब्रिकेट के रीजिन में बढ़िया जज्च्मेंट पेस रणिंग बढ़िया रंग बडोर आप बल्ले बास होगी ना ना बिल्कुल नहीं पड़ पाए इस गेद को और आप पस गए है बल्ले बास फील्डर और गेद बास का अच्छा तालमेल बड़िया थो क्या कमाल का प्रदरशन देगा हमने टीम में मुकाबला भी जीता है और विकपची टीम को दिल्कुल किया है बेज़ुआ सामने वाली टीम ने लेस तर ना बूद कर दिया आपकी टीम को क्या गुड़ ओफियर है कहिए वेल प्लेड और अपनी खेल पे रज़ा और कीजिए तबच्छो कमाल की स्राइगी देगी आज हम में इस बल्ले बास के बल्ले से और इसमें कोई शक नहीं कि मैंनो दो मैश का किताब इनकी छोली लिए